Hello friends and welcome back to my channel. Shivratri आ चुकी है, होली आने वाली है और गर्मियों का मौसम भी स्टार्ट हो ही चुका है। अभी तक फ्रेंड्स आप ला रहे होंगे ठंडाई का सिरप मार्केट से, बट आज मैं आपको घर पर ठंडाई का प्रीमिक्स बनाना बताऊंगी जो बहुत ज़्यादा टेस्टी है और बहुत ज़्यादा आसान। पूरे टिप्स एंड ट्रिक्स के साथ आज मैं आपको ये बताऊंगी ताकि आप घर पे इसे आराम से बना लो और इसके साथ मैं ठंडाई भी आपको बना के बताऊंगी। तो चलिए देर नहीं करते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। उससे पहले कहना चाहती हूँ, पसंद आए वीडियो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिए घंटे के साथ। चलिए लेट्स स्टार्ट। चलिए फ्रेंड्स, बढ़िया और बहुत ही आसान तरीके से ठंडाई का प्रीमिक्स बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ 20 काजू ले लिए हैं, 20 बादाम ले लिए हैं, 2 टेबलस्पून पम्पकिन सीड्स यानी खरबूजे के बीज ले लिए हैं, 2 टेबलस्पून मैंने पॉपी सीड्स यानी कि खसखस ले लिया है, 2 टेबलस्पून चिरौंजी ले लिया है मैंने, 2 टेबलस्पून ही हमें सौंफ चाहिए फ्रेंड्स, सौंफ बहुत ज़रूरी है। 4 से 5 मैंने फ्रेंड्स यहाँ लौंग ले लिए हैं इस तरह से, और 30 यहाँ मैंने काली मिर्च ले ली है। तो सारे मैंने आपको इंग्रेडिएंट्स बहुत ही आराम से बता रही हूँ मैं फ्रेंड्स, ताकि आप बिल्कुल भी गलत ना हो। साथ ही में मैंने यहाँ एक छोटा टुकड़ा जायफल का लिया है और 10 इलायची ले ली है। तो हरी इलायची आप ले लें, छिलके समेत ही हमें चाहिए फ्रेंड्स। और यहाँ मैंने केसर के ये स्ट्रैंड्स ले लिए हैं, केसर के धागे ले लिए हैं। इसी के साथ फ्रेंड्स हमें चाहिए होगा पिस्ता की कतरन, पिस्ता को मैंने पीस लिया है, और गुलकंद चाहिए। गुलकंद थोड़ा ऑप्शनल है फ्रेंड्स, बट डालेंगे तो बहुत टेस्टी लगेगा। और 200 ग्राम मैंने शुगर ले ली है फ्रेंड्स। ये शुगर पूरी है, आप पीसी हुई शुगर भी ले सकते हैं, बट मैंने यहाँ इस तरह से साबुत शुगर ले ली है। आप इसके बदले मिश्री का भी यूज़ कर सकते हैं। तो सारी चीज़ें रेडी हैं, चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए फ्रेंड्स मिक्सी जार में सबसे पहले मैं यहाँ शुगर डाल दूँगी। इसी के साथ फ्रेंड्स अब मैं इसमें डालूंगी इलायची। ये जो हमने इलायची निकाली थी ये डाल देंगे। जायफल का छोटा टुकड़ा ही हमें चाहिए फ्रेंड्स, तो थोड़ा डाल दिया है, थोड़ा ही रहने दिया है मैंने। अब मैं यहाँ डाल दूंगी फ्रेंड्स ये लौंग और काली मिर्च, और साथ ही में जो सौंफ हमने निकाली थी ये भी इसमें डाल देंगे। ये आपको शुगर के साथ ही पीसना है फ्रेंड्स। तो चलिए अब इसको पीस लेते हैं और इसका एक फाइन सा पाउडर हम रेडी कर लेते हैं। पल्स देते हुए हम इसे पीसेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स मैंने इसे पीस लिया है और हम इसे छान लेते हैं ताकि अगर कुछ रह गया हो तो वो छन्नी में आ जाए। तो इसे छान लेते हैं।
तो देखिए फ्रेंड्स, छान लिया है, इसे फिर से मिक्सी में ले लेती हूँ और जो दूसरी सारी चीज़ें थी वो सब भी हम इसमें डाल देंगे। जैसे हमने चिरौंजी डाल देंगे, काजू डाल देंगे, बादाम डाल देंगे और ये खरबूजे के बीज डाल देंगे और पॉपी सीड्स डाल देंगे और ये सब चीज़ें डाल के इसे भी पीस लेंगे। तो पीस लिया है फ्रेंड्स, अब जो हमने शुगर और चीज़ें पीसी थी, इसको छाना था, ये भी इसमें ऐड कर लेंगे और सारी चीज़ों को अच्छी तरह से ब्लेंड हो जाए, इसलिए हम इसे फिर से एक बार पीस लेंगे। तो बस आपको पहले चम्मच की हेल्प से इसे पीस लेना है, क्योंकि काजू बादाम अपना ऑयल रिलीज़ करता है, इसलिए हम इसे शुगर के साथ एक बार पीसेंगे तो एकदम अच्छी तरह से ये पिस जाएगा। तो ये देखिए, पहले तो आप अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लें। अब इसमें हम डालेंगे फ्रेंड्स एक चौथाई चम्मच के करीब येलो कलर, ताकि जो हमारी ठंडाई का कलर बहुत ही बढ़िया है, ये ऑप्शनल है, अगर आप नहीं चाहते तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। तो अब ये सारी चीज़ों को पीस लिया है, इसे फिर से हम एक बार छान लेंगे ताकि इसका फाइन सा पाउडर हमें मिल जाए। तो बहुत ही आसान है, सारे इंग्रेडिएंट और लगभग हमारे घर पे अवेलेबल होते ही है फ्रेंड्स। काजू बादाम है और ये जो खड़े मसाले हैं सब हमारे घर पे होता है। तो बस हमें इसका परफेक्ट मेजरमेंट चाहिए था जो मैंने आज आपको बता दिया। आसानी से आप घर पे ये प्रीमिक्स बना के स्टोर करके रख सकते हैं। तो देखिए मैंने इसे छान लिया है और ये बाकी रह जाए तो इसको फिर से आप एक बार मिक्सी में चला दें। तो यहाँ मैं दूसरा भी इसे छान लूँगी और फिर जो भी बचा होगा तो वो मैं फिर से एक बार मिक्सी में चला दूँगी। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो प्रीमिक्स पाउडर है वो रेडी है, देख सकते हैं। अब आप बोलोगे आपने तो इसमें गुलकंद यूज़ नहीं किया है, पिस्ता यूज़ नहीं किया है, वो भी मैं आपको बताऊंगी कैसे आपको यूज़ करना है इसको। तो ये देखिए हमारा जो प्रीमिक्स पाउडर है ठंडाई का वो रेडी है। चलिए अब प्रीमिक्स पाउडर से कैसे ठंडाई को बनाना है ये बता देती हूँ। बहुत ही आसान हो जाता है, बच्चे भी बना लेंगे। अब डेढ़ चम्मच के करीब मैंने प्रीमिक्स पाउडर ले लिया है और इसमें मैं डाल दूंगी गुलकंद आधा चम्मच के करीब, आपको जितना पसंद है उसके अकॉर्डिंगली डाल दें, और केसर के धागे डाल देंगे। इससे बहुत अच्छा फ्लेवर भी आता है और कलर भी। दूध डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे, थोड़ा थोड़ा करके ही दूध डालेगा ताकि लम्स ना पड़े इसमें। तो ये देखिए मिला लेंगे और मैं फिर से थोड़ा सा दूध इसमें ऐड कर लूँगी। और ये देखिए, और बस आपको तीन से चार मिनट इसे रखना है और बाद में हम इसे पीस लेंगे। तो अभी मैं आपको इसको स्टोर करने का तरीका बता देती हूँ तब तक। तो यहाँ ग्लास बॉटल को मैंने अच्छी तरह से धो के धूप लगा दिया है। जब भी आप चीज़ों को स्टोर करें तो अच्छी तरह से साफ़ बॉटल या साफ़ एयरटाइट कंटेनर लें और उसी में स्टोर करें। फ्रेंड्स, ये जो ठंडाई का प्रीमिक्स पाउडर है ये दो महीने तक आराम से बाहर रहेगा। अगर आप गर्म जगह पे रहते हैं या आप ज़्यादा बना रहे हैं तो आप इसे फ्रिज में स्टोर करें तो इसकी शेल्फ लाइफ भी बढ़ जाएगी फ्रेंड्स। तो ये देखिए इस तरह से आप स्टोर कर ले इसको कंटेनर में।
तो इस तरह से आप आपके प्रीमिक्स पाउडर को स्टोर कर सकते हैं। ये देखिए, और ये भी रेडी है फ्रेंड्स। तो चलिए अब इसे भी बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, मिक्सी जार ले लेना है और इसमें आप डाल दें। आप इसको ब्लेंडर से भी कर सकते हैं। तो अभी मैंने ये मिक्सी जार यूज़ किया है तो इसका मैं यूज़ करूँगी ताकि जो गुलकंद डाला है ना वो अच्छी तरह से पिस जाए, ब्लेंड हो जाए और इसमें बर्फ़ डालना ना भूले। चलिए इसे पीस लेती हूँ। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा जो ठंडाई है वो रेडी है और इसमें झाग भी आ गया है। तो इस तरह से आप चाहे तो कलर थोड़ा और ऐड कर सकते हैं, मैंने थोड़ा कम ही रखा है कलर, मुझे ज़्यादा कलर्स पसंद नहीं है। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ फ्रेंड्स एक केसर और पिस्ता, और इस तरह से आप सर्व करें। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारी प्री मिक्स पाउडर से ठंडाई भी रेडी है। तो देखा फ्रेंड्स आपने thandai premix बनाना कितना आसान है। आज मैंने आपको इसको बनाने का परफेक्ट मेजरमेंट भी बताया है और कैसे आप इसको स्टोर करें ये भी बताया है और कैसे बनाना है ये भी मैंने आपको बना दिया। ठंडा ठंडा ही इसे सर्व करें। मार्केट वाले सारे आप सिरप भूल जाओगे अगर आप घर पे एक बार ये thandai premix बना के रखोगे। अब कोई मेहमान आ रहा है कोई टेंशन नहीं, दूध में आप इसे घोलिए और बना लीजिए और एंजॉय कीजिए। पूरी गर्मी आप इसे पी सकते हैं फ्रेंड्स। कैसी लगी आपको ये thandai premix की रेसिपी ज़रूर मुझे कमेंट करके बताइएगा। लाइक भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। Till then take care, bye bye.